टूटते टूटते बचा मिचेल स्टार्क का महारिकॉर्ड ipl रिटेंशन में विराट कोहली ने रचा सबसे बड़ा इतिहास। विराट कोहली की लगी सबसे बड़ी बोली, सिर्फ़ तीन खिलाड़ियों को आरसीबी ने किया रिटेन। कांप गए डुप्लेसी और मैक्सवेल सिराज का भी हुआ पर्दाफाश। ipl रिटेंशन में आरसीबी ने तीन खिलाड़ियों को रिटेन कर चल दिया सबसे बड़ा मास्टर दांव। कौन बना आरसीबी का नया कप्तान? जो चेन्नई और मुंबई भी नहीं कर पाई, आरसीबी ने वो करके दिखाया। team india के सबसे महँगे खिलाड़ी बने विराट। अचानक कैसे पलट गया पूरा खेल? मुंबई के बाद जैसे ही आरसीबी ने ऑफिशियल तौर पर अपने रिटेन खिलाड़ियों के नामों का ऐलान किया, पूरी दुनिया के दिग्गज दंग रह गए। आखिरी वक्त पर आरसीबी ने ऐसा दांव चला, सिराज और मैक्सवेल के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। आरसीबी ने अपने कप्तान फाफ डु प्लेसी को भी टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया। 2024 के ipl में आरसीबी प्लेऑफ में जाकर हारी थी। पूरे सीज़न में डुप्लेसी और मैक्सवेल फ्लॉप रहे थे। यहाँ तक कि सिराज की गेंदबाजी की धार भी खत्म दिखाई दी थी। उसी दिन आरसीबी ने फ्लॉप खिलाड़ियों को बाहर करने का फैसला कर लिया था। आज ऑफिशियल रिटेंशन में आरसीबी ने सिर्फ़ तीन सबसे घातक खिलाड़ियों को रिटेन किया है। बाकी पूरी टीम को धक्के मारकर बाहर का रास्ता दिखा दिया। आरसीबी ने सबसे पहले नंबर पर विराट कोहली को रिटेन किया है। विराट कोहली आरसीबी के सबसे कामयाब खिलाड़ी हैं। हर सीज़न में विराट आरसीबी के लिए सबसे ज़्यादा रन बनाते हैं। इसीलिए आरसीबी मैनेजमेंट ने विराट कोहली के लिए अपनी सारी तिजोरियाँ खोल दी। विराट कोहली के लिए आरसीबी ने इक्कीस करोड़ की बोली लगाकर रिटेन करने का फैसला किया। मिचेल स्टार्क और हेनरिक क्लासेन के बाद विराट ipl के तीसरे सबसे महँगे खिलाड़ी बन गए। ipl के इतिहास में विराट भारतीय टीम के सबसे महँगे खिलाड़ी बन गए हैं। विराट को 21 करोड़ में रिटेन कर कर आरसीबी ने पूरी दुनिया को चौंका दिया है। विराट के साथ सिर्फ़ दो और खिलाड़ी हैं जिन्हें आरसीबी ने रिटेन किया है। आरसीबी ने रिटेंशन में ऐसा दांव चला जिसे देखकर धोनी और ROHIT SHARMA भी हैरान रह गए। विराट के बाद रजत पाटीदार पर भी पानी की तरह पैसा बहाया। रजत पाटीदार ने 2024 के ipl में बल्ले से कोहराम मचाया था। रजत पाटीदार ने अकेले दम पर आरसीबी को कई बार हारी हुई बाजी जिताई थी। आज आरसीबी ने रजत पाटीदार को उसी का इनाम दिया है। रजत पाटीदार को टीम ने 11 करोड़ रुपए में रिटेन किया है। पिछले सीज़न में रजत पाटीदार सिर्फ़ 20 लाख रुपए में आरसीबी के लिए खेलते थे, लेकिन इस बार छप्पर फाड़ कर रजत पाटीदार को पैसा मिला है। इनके अलावा तीसरे खिलाड़ी के तौर पर आरसीबी ने यश दयाल को रिटेन किया है। वही यश दयाल जिन पर रिंकू सिंह ने आखिरी ओवर में पाँच छक्के लगाए थे और यश दयाल के करियर को दुनिया ने खत्म मान लिया था, उसी यश दयाल ने 2024 के ipl में आखिरी ओवर में शानदार गेंदबाजी करके आरसीबी को प्लेऑफ में पहुँचाया था। इसीलिए विराट कोहली के कहने पर यश दयाल को भी अनकैप्ड प्लेयर के तौर पर आरसीबी ने रिटेन किया है। यश दयाल को टीम ने पाँच करोड़ रुपए दिए हैं, यानी आरसीबी ने तीन खिलाड़ियों के लिए सैंतीस करोड़ रुपए खर्च कर दिए हैं और अब आरसीबी के पर्स में तिरासी करोड़ रुपए बाकी हैं। इन तिरासी करोड़ रुपए से आरसीबी मेगा ऑक्शन में पूरी टीम तैयार करेगी। आरसीबी ने एक झटके में सिराज, मैक्सवेल और डुप्लेसी जैसे दिग्गज खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। पहली बार विराट कोहली भी सिराज को नहीं बचा पाए। लगातार फ्लॉप प्रदर्शन से नाराज़ टीम ने उन्हें बाहर निकाला है। खैर, आपको आरसीबी के रिटर्न खिलाड़ी कैसे लगे, अपनी राय लिखकर बताइए और वीडियो को शेयर कीजिए।